दोस्तों, मैक्सिमम घरों में सरसों के तेल का इस्तेमाल किया जाता है, करना भी चाहिए। ये काफ़ी स्वास्थ्यवर्धक होता है, गुण इसमें काफ़ी पाए जाते हैं। सौंदर्य के लिए भी बहुत अच्छा है और हमारे स्वास्थ्य के लिए भी बहुत अच्छा है। बहुत सी बीमारियों को दूर भी करता है। पर हर स्थिति में अलग अलग तरीके से इस्तेमाल करने पर अलग अलग लाभ मिलता है। तो सरसों के तेल के कितने इस्तेमाल के बारे में आप जानते हैं, आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए। और ये वीडियो पूरा देखिए, हम आपको अलग अलग बीमारियों में किस प्रकार से सरसों ऑयल का इस्तेमाल करना है ये भी बताएंगे आपको, और कैसे ये लाभकारी है हमारे लिए और किस स्थिति में नुकसानदायक है ये भी बताएंगे। यानी कि पूर्णतः आज हम सभी सरसों तेल के बारे में समझ रहे हैं। तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए अंत तक जरूर देखिएगा और प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, ताकि सभी को वीडियो मिल सके। और मुझे खुशी मिलती है जब भी आप वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करते हैं। तो आपका कुछ नहीं लगता है पर मुझे खुशी मिल जाती है। तो ज़रूर कीजिए लाइक, शेयर और कमेंट। आइए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं सरसों तेल के फ़ायदों के बारे में। सरसों के तेल को बहुत ही पौष्टिक माना जाता है, इसीलिए इसका प्रयोग खाना बनाने के लिए किया जाता है। यह अत्यंत लाभकारी है और ये पाचन को बढ़ाता है, इसलिए खाना बनाना इससे बेहतर रहता है। वैसे तो ऑयल को हमने आपने इस चैनल पर वीडियो देखा होगा तो बताया हुआ है कि बदल बदल करके खाना चाहिए। किसी दिन तिल के तेल में खाना बना लिया आपने, किसी दिन सरसों ऑयल में बना लिया, किसी दिन आपने सूर्यमुखी ऑयल में खाना बना लिया, किसी दिन नारियल ऑयल में बना लिया और किसी दिन घी में बना लिया, तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। किसी भी अनाज को या ऑयल को, फूड को बदल बदल करके खाना हमारे स्वास्थ्य की दृष्टि से बेहतर रहता है। लगातार निरंतर रूप से एक ही तरह का खाना खाने से भी स्वास्थ्य हमारा खराब होता है, तो इसलिए तेल बदल करके खाएं तो बेहतर है। लेकिन सरसों तेल का गुण यह है कि खाते हैं तो आपका लीवर सही रहता है, स्वस्थ रहता है, ये इसकी खासियत है। इसके अलावा सरसों के तेल की मालिश करने से शरीर की मांसपेशियां मजबूत होती हैं और रक्त संचार भी बेहतर होता है। यह शरीर में गर्माहट पैदा करने में काफ़ी मददगार होता है। इससे मालिश करना बेहतर रहता है। छोटे बच्चों की भी मालिश इससे आराम से कर सकते हैं। पहले देखते होंगे कि बहुत से बच्चे जो हैं उनकी मालिश जो है सरसों ऑयल से की जाती थी। ये बेस्ट तरीका है। नहाने से पहले अपने शरीर का मालिश कीजिए, इसके बाद स्नान ध्यान कर लीजिए, आपका शरीर हमेशा ही निरोग और स्वस्थ रहेगा। खास करके स्किन संबंधी प्रॉब्लम्स नहीं होंगी आपको कभी भी। आगे और तरीके जानते हैं, लेकिन आप देख रहे हैं Ayurvedic उपचार चैनल। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, क्योंकि ऐसी नई वीडियो हम इस चैनल के माध्यम से लेकर के आते रहते हैं। आइए अगला फायदा जानते हैं। दांतों की तकलीफ में सरसों के तेल में नमक मिला करके रगड़ने से काफ़ी ज़्यादा फायदा होता है। साथ ही साथ दांत पहले से अधिक मजबूत हो जाते हैं। त्वचा संबंधी समस्या हो किसी को तो बहुत फायदेमंद है ये।
ये शरीर के किसी भी भाग में फंगस को बढ़ने से रोकता है और त्वचा को स्वस्थ और चमकदार बनाता है। इसके लिए आप चाहें अगर स्किन में प्रॉब्लम है तो इसमें नीम की पत्तियां डाल दीजिए 4 और उबाल करके तेल रख लीजिए, उसे शरीर पर लगाइए, आपके शरीर के लिए बहुत अच्छा रहेगा, इन्फेक्शन से आपको बचा करके रखेगा। ये बालों की जड़ों को पोषण दे करके रक्त संचार को बेहतर बनाता है, जिससे बालों का झड़ना बंद हो जाता है। इसमें ओलिक एसिड और लिनोलिक एसिड पाया जाता है, जो कि बालों की ग्रोथ को बढ़ाने के लिए बहुत अच्छा होता है। सरसों तेल को कई लोग एक टॉनिक के रूप में भी प्रयोग करते हैं। ये शरीर की कार्य क्षमता बढ़ा करके शरीर की कमजोरी को दूर करने में सहायता करता है। इस तेल की मालिश करने के बाद स्नान करने से शरीर और त्वचा दोनों ही आपका स्वस्थ रहता है। सरसों के तेल की मालिश से गठिया रोग, जो कि जोड़ों के दर्द का रोग है, वो दूर हो जाता है। इसमें विटामिन ई भी काफ़ी अच्छी मात्रा में पाया जाता है और विटामिन ई अल्ट्रावायलेट किरणों से और पोल्यूशन से हमारी स्किन को बचाता है, साथ ही साथ झुर्रियों को काफ़ी हद तक कंट्रोल कर देता है, जो कि उम्र से पहले आपकी ज़्यादा उम्र दिखने लगती है, उसके लिए भी ये बेहतर है। भूख नहीं लगने पर सरसों का तेल आपके लिए बेहद फायदेमंद साबित होगा। अगर भूख न लगे तो खाना खाने में या खाना बनाने में तेल का उपयोग करना लाभकारी रहेगा सरसों के। जी हाँ, शरीर में पाचन तंत्र को दुरुस्त करने में ये लाभकारी होता है। सरसों के तेल का प्रयोग करने से कोरोनरी हार्ट डिजीज का खतरा भी कम होता है। इसीलिए सरसों के तेल को अपने खाने में जरूर शामिल करें, इसके स्वास्थ्य लाभ प्राप्त करें। अगर जोड़ों का दर्द है तो इसके लिए आप इसमें लहसुन पका सकते हैं। लहसुन को तब तक पकाइए जब तक कि लहसुन काली न हो जाए। इसके अलावा जोड़ों में दर्द है तो आप अलग अलग प्रकार से इसका उपयोग कर सकते हैं। जैसे कि किसी के मान लीजिए पैरों में दर्द रहता है, घुटनों में दर्द रहता है, तो वो अरंड के जो पत्ते होते हैं उसको ले आइए, उस पर सरसों तेल लगाइए और उसको उल्टी साइड से सेक दीजिए। इसके बाद उसको सीधी साइड करके और पैरों में बांध दीजिए लिपट करके, आपके पैरों का दर्द चला जाएगा। ये बहुत अच्छी औषधि है। तेल को अगर सरसों तेल को आप इस्तेमाल करते हैं तो बस लिमिट में खाना चाहिए, नियमित रूप से भी खा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बस आपको लिमिट में खाना चाहिए। ज़्यादा मात्रा में तेल खाना आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है। लेकिन अगर एक इंसान की बात करें तो वो पर डे लगभग 30 से 40 ग्राम तक तेल खाते हैं एक दिन में, तो कोई नुकसान नहीं है। इतना तेल का आप सेवन कर सकते हैं। इससे कम करें तो और अच्छी बात है। 20 ग्राम तक एक दिन में अगर एक इंसान पर तेल आए तो बहुत अच्छी बात है। यानी कि अलग से नहीं खाना है आपको, सब्जी बनाते हैं उसमें या सब्जी में इस्तेमाल करते हैं, दाल में बहुत से लोग तड़का के लिए इस्तेमाल करते हैं, तो बहुत अच्छी बात है। ये तेल बहुत अच्छा होता है, खास करके अगर शरीर पर लगाते हैं तो आपको इन्फेक्शन से बचाता है। इन्फेक्शन से बचने के लिए आप कई तरीके से इसे तैयार कर सकते हैं। इसमें नीम की पत्तियां डाल करके उबाल सकते हैं तो इन्फेक्शन से आपको बचाएगा।
यानी कि इसमें जिस चीज़ को मिला देते हैं उसके गुणों को ये ग्रास कर लेता है, अपने अंदर रख लेता है और वो आपके लिए और इफेक्टिव हो जाता है। ये ऑलरेडी बहुत ही अच्छे एंटीबायोटिक की तरह से कार्य करता है, लेकिन नीम मिला दिया आपने तो वो किसी भी प्रकार के इन्फेक्शन को दूर करने के लिए और अच्छी औषधि बन जाती है। तो इस प्रकार से आप सरसों के तेल से लाभ प्राप्त कर सकेंगे। उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो बेहद पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, ताकि सभी को वीडियो मिल सके। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही, विदा लेते हैं आज की इस वीडियो से। जुड़ेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।